स्मार्ट वर्किंग का सिंपल सा मीनिंग होता है मिनिमम एफर्ट से मैक्सिमम रिजल्ट जनरेट करना। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे उन पावरफुल shortcut keys की जिनको यूज़ करके Tally Prime अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में न सिर्फ आप फास्ट वे में काम कर सकते हो, बल्कि आपका स्टाइल, आपकी एक्यूरेसी भी इम्प्रूव होगी। देखिए, आप किसी भी प्रोफेशन में क्यों ना हो, एक बात हमें खास तौर पे ध्यान रखनी चाहिए, accuracy is more important than speed. Tally accounting software में जब हम shortcut keys की बात करते हैं तो ये नॉर्मली दो टाइप की होती हैं, एक वो जो हमें स्क्रीन पे दिखाई देती हैं और दूसरी हिडन। अब जो shortcut keys हमें स्क्रीन पे दिखाई देती हैं उनको यूज़ करना हमारे लिए एक बहुत ईजी सा काम रहता है, क्योंकि ये उसी स्क्रीन में रिफ्लेक्ट होती हैं जहाँ पे इनको अप्लाई किया जा सकता है। अब चाहे इन shortcut keys को यूज़ करने के लिए हम माउस यूज़ करें या फिर कीबोर्ड से इन shortcut keys को हम टाइप करके अप्लाई कर सकते हैं, तो यहाँ कहीं ना कहीं गेम कीबोर्ड वर्सेस माउस की ही रहती है। हम अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंगली कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन जो shortcut keys हिडन होती हैं उनके केस में माउस का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, उन shortcut keys को हम कीबोर्ड से ही अप्लाई कर सकते हैं और ऐसी shortcut keys की इंपॉर्टेंस भी काफ़ी रहती है। आज के इस सेशन में मैं आपके साथ लगभग 50 से भी ज़्यादा पावरफुल shortcut keys को डिस्कस करूंगा, जिनमें से कुछ की लिस्ट तो आपकी स्क्रीन पे है और कुछ को हम डायरेक्टली डिस्कस करेंगे। देखिए, shortcut keys के केस में इनको याद रखना इंपॉर्टेंट नहीं होता, बल्कि हमारा फोकस दो खास बातों पे होना चाहिए, how to use it and when to use it. उसके बाद ही आप एक्चुअल में स्मार्ट वर्किंग कर पाओगे। तो चलिए इन सारी shortcut keys को वन बाय वन करके डिस्कस करते हैं। देखिए, ये है हमारा टैली का मेन इंटरफेस और इसमें अभी हम हैं गेटवे ऑफ टैली पे, यानी वो स्क्रीन जो Company सेलेक्ट करने पे सबसे पहले आती है। टैली के इस इंटरफेस में ये जो टॉप हॉरिजॉन्टल बार है, इसमें कई सारे ड्रॉप डाउन बटन हैं और इनमें से किसी को भी ओपन करने के लिए उस पर जस्ट हम माउस से क्लिक कर सकते हैं या फिर उसे शॉर्टकट की यूज़ करके भी ओपन किया जा सकता है। लेकिन यहाँ पे किसी भी शॉर्टकट की को याद रखने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि हर टैब के आगे वो मेंशन होती है। वैसे टैली सॉफ्टवेयर में दो तरह की shortcut keys होती हैं, एक वो जो कॉम्बिनेशन में अप्लाई होती हैं और दूसरी सिंगल। किसी भी टैब में जो करेक्टर सिंगल अंडरलाइन के साथ इंडिकेट किए गए हैं उनका कॉम्बिनेशन बनता है अल्ट के साथ, और जो हमें डबल अंडरलाइन के साथ दिखाई देते हैं उनका कॉम्बिनेशन है कंट्रोल के साथ। और जहाँ पे कोई भी अंडरलाइन यूज़ नहीं होती वो बटन डायरेक्टली अप्लाई होते हैं। जैसे कि ये गो टू टैब है, इसके आगे लिखा है जी, साथ में इसके नीचे सिंगल अंडरलाइन भी है, तो इसका शॉर्टकट हुआ अल्ट प्लस जी। और इसी तरह बाकी सभी टैब का शॉर्टकट की भी इसके आगे मेंशन है, जैसे एक्सपोर्ट का अल्ट प्लस ई है, ईमेल का अल्ट प्लस एम है, प्रिंट का अल्ट प्लस पी है। और इसी तरह अगर हम साइड बार की बात करें तो इसमें डेट के लिए एफ टू है, Company के लिए एफ थ्री, लेकिन इसके नीचे कोई भी लाइन नहीं है तो ये शॉर्टकट डायरेक्टली अप्लाई होगा। देखिए, ये जो टॉप हॉरिजॉन्टल बार है ये तो ऑलवेज फिक्स रहती है, लेकिन इस राइट बार की टैब्स हर स्क्रीन के साथ चेंज होकर उसके अकॉर्डिंगली आती हैं। जैसे सपोज करो हम यहाँ से मूव करके चलते हैं Voucher Entry की स्क्रीन में। अब यहाँ पे हम इस टॉप बार को देख सकते हैं, इसमें कोई भी चेंज नहीं आया, लेकिन इस साइड बार की टैब्स Voucher Entry स्क्रीन के अकॉर्डिंगली चेंज हो चुकी हैं। साथ में हर बटन के आगे उसकी शॉर्टकट की को भी हम यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अलावा हर टैब के इस साइड बटन पे जब हम क्लिक करते हैं तो उससे रिलेटेड कुछ एक्सटेंडेड ऑप्शंस भी हमें यहाँ पे मिलेंगे। हर टैब में उसकी शॉर्टकट की भी मेंशन की गई है। जैसे कि Company के लिए F3 है, सेलेक्ट Company के लिए Alt प्लस F3 है, शट Company के लिए कंट्रोल प्लस F3 है और इसी तरह बाकी सभी टैब्स में भी ये अवेलेबल हैं। देखिए जो शॉर्टकट कीज़ डायरेक्टली अप्लाई होती हैं वो यहाँ पे भी हमें डायरेक्टली ही दिखाई देंगी, लेकिन जो शॉर्टकट कीज़ अल्ट के कॉम्बिनेशन में है उनको हाईलाइट करने के लिए हमें जस्ट यहाँ अल्ट प्रेस करके होल्ड करना है। उसके बाद वही शॉर्टकट कीज़ रिफ्लेक्ट होंगी जो अल्ट के कॉम्बिनेशन में काम करती हैं। फॉर एग्जांपल डेबिट नोट के लिए अल्ट प्लस एफ फाइव, यानी यहाँ पे सिंगल अंडरलाइन का मतलब है अल्ट। और बिल्कुल इसी तरह अगर हम कंट्रोल प्रेस करके होल्ड करते हैं तो वो सारी की हाईलाइट हो जाएंगी जो कंट्रोल के कॉम्बिनेशन में चलती हैं, यानी जो यहाँ डबल अंडरलाइन के साथ अवेलेबल हैं। और इसके अलावा जितनी भी दूसरी स्क्रीन्स हैं जैसे कि रिपोर्ट की है तो यहाँ पे भी सिस्टम वही रहेगा। इसमें भी हम अल्ट या फिर कंट्रोल को प्रेस करके उससे रिलेटेड कीज़ को देख सकते हैं। वैसे इसके अलावा नीचे बॉटम में भी हमें एक बार दिखाई देगी जिसमें कई सारी टैब्स मिलेंगी, साथ में उनके शॉर्टकट कीज़ भी। ये बेसिकली रिलेटेड होती हैं उसी पर्टिकुलर स्क्रीन से जो कि ओपन होती है। इन सब के यूज़ को भी आगे चल के हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, लेकिन टैली सॉफ्टवेयर की ज़्यादातर शॉर्टकट कीज़ को हमें याद रखने की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि ये उसी स्क्रीन में अपीयर होती हैं जहाँ पे इनको अप्लाई करना होता है। बस हमें सिर्फ इतना समझना है कि इनको कब और कैसे अप्लाई करें। तो चलिए डिस्कस करते हैं टैली सॉफ्टवेयर की इन टॉप थर्टी शॉर्टकट कीज़ को। सबसे पहले बात करते हैं Company से रिलेटेड शॉर्टकट कीज़ की। देखिए यहाँ पे हमारी एक Company भारत होम अप्लायंसेज पहले से ही सिलेक्टेड है और अब Company से रिलेटेड फर्दर ऑप्शंस के लिए या तो हम Alt प्लस के प्रेस करेंगे या फिर यहाँ माउस से क्लिक करेंगे, जिसके बाद ये सारे रिलेटेड ऑप्शंस हमें दिखाई देंगे और इन्हीं में हमें शॉर्टकट कीज़ मिलेंगी। देखिए यहाँ पे जितने भी ब्लू कलर के करैक्टर हैं यही शॉर्टकट कीज़ होती हैं। जैसे अल्टर में ए ब्लू कलर का है तो इसकी शॉर्टकट की है अल्ट प्लस ए, और इसी तरह Company सेलेक्ट करने के लिए अल्ट प्लस एस या फिर अल्ट प्लस एफ थ्री, जिसके बाद ये Company सेलेक्ट करने की स्क्रीन ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगी। यहाँ पे चलिए हम एक Company और सेलेक्ट कर लेते हैं, Accountants Club प्राइवेट लिमिटेड। अब हमारी इस सिलेक्शन लिस्ट में दो कंपनियां हैं, यानी इन दोनों में हम काम कर सकते हैं। देखिए अगर हम यहाँ वाउचर्स पे क्लिक करते हैं तो ये Voucher Entry हमारी Accountants Club प्राइवेट लिमिटेड में रिकॉर्ड होगी। इसके अलावा अगर हम Company को स्विच करना चाहें तो जस्ट हमें यहाँ पे क्लिक करना है, Company स्विच हो जाएगी और फिर इसके बाद जो भी हम काम करेंगे वो भारत होम अप्लायंसेज में ही होगा। और इनके अलावा अगर हम कुछ और कंपनीज भी इस सिलेक्शन लिस्ट में ऐड करना चाहते हैं तो वो भी उसी प्रोसीजर के अकॉर्डिंगली हो जाएंगी। और अगर इस सिलेक्शन लिस्ट में से किसी Company को हम हटाना चाहते हों तो उसके लिए हमें करनी होगी शट Company, जिसके लिए शॉर्टकट है कंट्रोल प्लस एफ थ्री।
और जिसे अप्लाई करने के बाद स्क्रीन कुछ इस तरह से आएगी। अब हमें उस कंपनी पे क्लिक करना है जिसे हम बंद करना चाहते हैं and then selected company shut हो जाएगी। लेकिन अगर हमें उसकी दोबारा ज़रूरत है तो अगेन हम उसी प्रोसीजर के जरिए सेलेक्ट करके अपनी सिलेक्शन लिस्ट में ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा अगर किसी कंपनी को हम परमानेंटली डिलीट करना चाहें तो फिर उसका प्रोसीजर क्या रहेगा। देखिए, कंपनी को डिलीट करने के लिए कोई भी ऑप्शन हमें इस पूरी स्क्रीन पे नज़र नहीं आएगा, चाहे हम यहाँ साइड बार चेक कर लें या फिर टॉप बार। अब ऐसी सिचुएशन में शॉर्टकट की का इस्तेमाल होता है जिसको हम hidden shortcut keys बोलते हैं। वैसे एक कंपनी को डिलीट करने के लिए शॉर्टकट की तो होती है Alt plus D, लेकिन अब क्वेश्चन तो ये है कि इसे अप्लाई कैसे करें। चलिए देखते हैं इसका प्रोसीजर। सबसे पहले तो हमें इस कंपनी टैब में जाके क्लिक करना है अल्टर पे एंड देन हमें उस कंपनी को सिलेक्ट करना है जिसको हम अल्टर या फिर डिलीट करना चाहते हैं, जैसे कि हमारी ये कंपनी है हॉस्पिटैलिटी सॉल्यूशंस। और अब इसी स्क्रीन में ही कंपनी डिलीट करने का जो शॉर्टकट है Alt plus D, वो भी अप्लाई हो पाएगा। जैसे ही हम Alt plus D प्रेस करेंगे तो ये हमसे पूछेगा डिलीट येस और नॉट, एंड देन जब हम इसे येस करेंगे अगेन हमसे ये कन्फर्मेशन लेगा आर यू श्योर। और अब अगर हमने येस पे क्लिक किया तो ये कंपनी परमानेंटली डिलीट हो जाएगी और इसका डाटा भी रिकवर नहीं हो पाएगा। सो हम सिर्फ ऐसी कंपनी को ही डिलीट कर सकते हैं जो कि एक्स्ट्रा हो, जिसकी हमें ज़रूरत नहीं हो। देखिए यहाँ ये लिस्ट से भी अब गायब हो चुकी है। तो चलिए अब हम बात करते हैं उन शॉर्टकट कीज़ की जिनका इस्तेमाल किया जाता है इस मास्टर्स ग्रुप के लिए। इसमें कुल मिला के ये थ्री टैब्स हैं, जिनमें पहली है क्रिएट की। इसी टैब में हम अकाउंटिंग मास्टर्स, इन्वेंट्री मास्टर्स और साथ में स्टैचुरी मास्टर्स को भी क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन अगर हमें किसी मास्टर को अल्टर या फिर डिलीट करना हो उसके लिए टैब है ये अल्टर की। ये भी एक कॉमन टैब है जिसमें हम अकाउंटिंग, इन्वेंट्री, स्टैचुरी मास्टर्स को अल्टर भी कर सकते हैं और डिलीट भी। जैसे कि अगर हमें कोई अकाउंटिंग मास्टर्स अल्टर या फिर डिलीट करना है तो हम इस ऑप्शन में जाएंगे। उसके बाद उस मास्टर यानी उस अकाउंट को सिलेक्ट करेंगे जिसमें हमें अल्ट्रेशन करनी है। जैसे कि ये Axis bank car loan account है। अब यहाँ पे अल्ट्रेशन करने के बाद ये स्क्रीन हमें सेव करनी होती है, जिसके लिए शॉर्टकट की यूज़ होती है Alt plus ए यानी एक्सेप्ट द स्क्रीन. और अगर हम इस अकाउंट को डिलीट करना चाहें तो फिर शॉर्टकट की यूज़ होगी Alt plus D यानी डी फॉर डिलीट। अल्ट्रेशन की इस स्क्रीन में ये हिडन नहीं होती बल्कि नीचे यहाँ बॉटम बार में मेंशन होती है। लेकिन फ़िलहाल अगर इस टैब को हम देखें तो ये की एक्टिवेटेड नहीं है, यानी इसका हम इस्तेमाल नहीं कर सकते, जिसका सिंपल सा रीज़न ये है कि हम किसी भी ऐसे अकाउंट को डिलीट नहीं कर सकते जिसमें पहले से कोई ट्रांजैक्शन रिकॉर्डेड हो। चलिए अब हम एक ऐसा अकाउंट सेलेक्ट करते हैं जो कि बिल्कुल ब्लैंक हो, जैसे कि ये ABC लिमिटेड है। और अब नीचे यहाँ हम अगर ये डिलीट की टैब देखें तो ये भी एक्टिवेटेड है, यानी अब इस अकाउंट को डिलीट करने के लिए हम इस पर भी क्लिक कर सकते हैं या फिर Alt plus D shortcut key का इस्तेमाल करके भी हम इसे डिलीट कर सकते हैं।
अकाउंटिंग लेजर के अलावा अगर हम किसी स्टॉक आइटम को भी डिलीट करना चाहें तो उसका प्रोसीजर भी बिल्कुल सेम टू सेम रहेगा। सबसे पहले उस आइटम के अकाउंट को इस अल्ट्रेशन स्क्रीन में हमें ओपन करना है एंड then वही शॉर्टकट की अप्लाई करना है Alt plus D. कंडीशन यहाँ पे भी वही, सिर्फ उसी अकाउंट को ही डिलीट किया जा सकता है जिसमें कोई ट्रांजैक्शन रिकॉर्डेड ना हो। देखिए, वैसे तो Tally Prime अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में मास्टर्स को क्रिएट करने के लिए ये अलग टैब है और अल्टर करने के लिए अलग, लेकिन इन दोनों को मिला के एक कॉमन टैब भी हमारे पास है, चार्ट ऑफ अकाउंट्स, जिसमें न सिर्फ हम अकाउंटिंग और इन्वेंट्री मास्टर्स को क्रिएट, अल्टर या फिर डिलीट कर सकते हैं, बल्कि जो हमारे एग्जिस्टिंग लेजर्स हैं उनकी लिस्ट भी यहाँ हमें ग्रुप वाइज दिखाई देती है। जैसे कि ये हमारे सन्ड्री डेबिटर्स की लिस्ट है। अब इस लिस्ट में हम कोई भी नया अकाउंट ऐड कर सकते हैं यहाँ क्रिएट मास्टर्स पे क्लिक करके, या फिर शॉर्टकट की अप्लाई कर सकते हैं Alt plus C, और इसी तरह किसी एक्स्ट्रा अकाउंट को हम डिलीट भी कर सकते हैं जिसकी शॉर्टकट की है Alt plus D. तो चलिए पहले तो एक नया अकाउंट क्रिएट करने के लिए हम प्रेस करते हैं Alt plus C. सपोज करो हमारे कस्टमर का नाम है एक्स वाई जेड, अंडर ये ओपन होगा सन्ड्री डेबिटर। कंट्रोल ए से हम इस स्क्रीन को सेव करेंगे और अब जैसे कि हम यहाँ पे देख सकते हैं ये अकाउंट हमारे सन्ड्री डेबिटर की लिस्ट में ऐड हो चुका है। और अगर हम किसी अकाउंट को डिलीट करना चाहें तो उसे सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे भी हम शॉर्टकट की अप्लाई करेंगे Alt plus D and then yes करने से अकाउंट डिलीट हो जाएगा। देखिए, क्योंकि इस स्क्रीन में अकाउंट्स क्रिएट और अल्टर करने के साथ साथ एग्जिस्टिंग मास्टर्स की लिस्ट हमें दिखाई देती रहती है, जिसकी वजह से डुप्लीकेट मास्टर्स क्रिएट होने के चांसेस घट जाते हैं। अकाउंटिंग मास्टर्स के साथ साथ इस स्क्रीन को हम इन्वेंट्री मास्टर्स के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। चलिए अब हम डिस्कस करते हैं उन सभी शॉर्टकट कीज़ को जिनका यूज़ किया जाता है ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड करते हुए। देखिए, Voucher Entry की जब ये स्क्रीन ओपन होती है तो यहाँ साइड बार में इससे रिलेटेड सारे बटन एक्टिवेट हो जाते हैं और उन सब के आगे ये शॉर्टकट की भी हमें दिखाई देती है। इनके अलावा अगर यहाँ पे हम अल्ट प्रेस करते हैं तो उसके कॉम्बिनेशन वाली सारी शॉर्टकट की भी हाईलाइट हो जाएंगी। और इसी तरह अगर हम कंट्रोल प्रेस करके होल्ड करते हैं तो उसके कॉम्बिनेशन वाली सारी शॉर्टकट की भी हमें दिखाई देंगी। इस साइड बार के साथ साथ यहाँ नीचे बॉटम में भी कुछ टैब्स और उनकी शॉर्टकट कीज़ हमें मिलेंगी जिनको हम इस्तेमाल कर सकते हैं ट्रांजैक्शंस को बेहतर ढंग से रिकॉर्ड करने के लिए। तो चलिए अब हम रिकॉर्ड करते हैं कुछ ट्रांजैक्शंस को और उसके साथ साथ डिस्कस करते हैं रिलेटेड शॉर्टकट कीज़ को। सबसे पहले वाउचर रिकॉर्ड कर लेते हैं सेल्स का। देखिए, इस वाउचर में यहाँ सबसे ऊपर तो आता है इनवॉइस नंबर ऑटोमेटिकली, उसके बाद यहाँ हमें सेलेक्ट करना है पार्टी का अकाउंट। अगर इस कस्टमर का अकाउंट पहले से ही क्रिएटेड है तो इस लिस्ट में से हम सेलेक्ट करेंगे, अदरवाइज नया क्रिएट करने के लिए हमें क्लिक करना होगा यहाँ क्रिएट पे, जिसके बाद अकाउंट क्रिएशन की ये स्क्रीन ओपन हो जाएगी। या फिर नया अकाउंट क्रिएट करने के लिए यहाँ पे हम शॉर्टकट की यूज़ करेंगे Alt plus C, यानी सी फॉर क्रिएट।
जिसके बाद वही लेजर क्रिएशन की स्क्रीन ओपन हो जाएगी। अब सपोज करो हमारे कस्टमर का नाम है सिटी कॉमर्स एकेडमी और ये अकाउंट क्रिएट होगा under group sundry debitor. Control A से जैसे ही इस अकाउंट को हम सेव करेंगे ये यहाँ ऑटोमेटिकली सिलेक्ट भी हो जाएगा। एंड देन यहाँ पे हमें सेल्स लेजर सेलेक्ट करना है जो कि पहले से ही क्रिएटेड है। And then name of item, suppose करो ये है मैकबुक एयर, ये भी पहले से ही क्रिएटेड है। अदरवाइज इसको भी हम यहीं Alt प्लस सी से क्रिएट कर सकते हैं। एंड देन यहाँ पे सेल्स क्वांटिटी है टू पीस और फिर इसके बाद है रेट इंक्लूसिव ऑफ टैक्स। और अब सपोज करो ये रेट निकालने के लिए हमें कुछ कैलकुलेशन करने की ज़रूरत है, जिसके लिए चाहिए हमें कैलकुलेटर। और अब यहाँ पे कैलकुलेटर को एक्टिवेट करने के लिए शॉर्टकट की है Alt प्लस सी, यानी सी फॉर कैलकुलेटर। देखिए जब हम इस कैलकुलेटर को यूज़ करके कोई भी कैलकुलेशन करते हैं और उसके बाद जैसे ही एंटर प्रेस करते हैं तो ऑटोमेटिकली वो वैल्यू वहीं पे फिल हो जाएगी जहाँ से इस कैलकुलेटर को हमने एक्टिवेट किया था। Alt प्लस सी से कैलकुलेटर हम उसी स्क्रीन में ओपन कर सकते हैं जहाँ पे इस टाइप की कैलकुलेशन रिक्वायर्ड हो। अदरवाइज बाकी सभी स्क्रीन में कैलकुलेटर को ओपन करने के लिए शॉर्टकट की यूज़ होती है कंट्रोल प्लस एन। चलिए अब हम इस ट्रांजैक्शन को कंप्लीट करने के लिए इसमें सी जी एस टी और एस जी एस टी को भी ऐड कर देते हैं। E-invoice को फिलहाल नो पे सेट कर लेते हैं, लेकिन अगर आप इसके भी पूरे प्रोसीजर को प्रैक्टिकली सीखना चाहते हो तो फिर उसके लिए हमारा अलग से वीडियो है जिसकी डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। एंड देन यहाँ लास्ट में आएगी नरेशन, जिसको हम अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंगली लिख सकते हैं, जैसे कि हम लिख देते हैं टैक्सेबल सेल्स इंट्रास्टेट। चलिए अब हम एक और ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करते हैं और साथ में डिस्कस करेंगे कुछ और बेहतरीन शॉर्टकट कीज़। देखिए किसी भी ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करते हुए यहाँ पार्टी नेम में कस्टमर के अकाउंट को सिलेक्ट करने के बाद अगर हमें ये लगे कि इस अकाउंट में कुछ अल्ट्रेशन की ज़रूरत है तो इसे सेलेक्ट करके यहाँ पे हमें शॉर्टकट की यूज़ करनी है कंट्रोल प्लस एंटर, जिसके बाद उसी पर्टिकुलर अकाउंट से रिलेटेड अल्ट्रेशन की स्क्रीन ओपन हो जाएगी। और अब यहाँ पे जिस भी फील्ड को हम चेंज करना चाहते हैं उसे अल्टर करने के बाद जैसे ही हम कंट्रोल प्लस ए के साथ सेव करेंगे ये अगेन बैक वहीं पे आ जाएगा। इस शॉर्टकट की का इस्तेमाल आप किसी भी अकाउंट को अल्टर करने के लिए कर सकते हो ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करते हुए। इसके अलावा बाकी इन्फॉर्मेशन तो यहाँ एज यूजुअल आ ही जाएगी, लेकिन अब यहाँ पे एक और शॉर्टकट की है जिसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं इस अमाउंट कॉलम में करेंसी सिंबल को ऐड करने के लिए, और ये शॉर्टकट की है Alt प्लस फोर या फिर कंट्रोल प्लस फोर। चलिए अब हम बात करते हैं एक और बेहतरीन शॉर्टकट की Alt प्लस जी की। देखिए जब हम किसी ट्रांजैक्शन यानी किसी वाउचर को रिकॉर्ड कर रहे होते हैं और बीच में ही अगर हमें कोई रिपोर्ट या फिर अकाउंट स्टेटमेंट देखने की ज़रूरत पड़े तो हमें ट्रांजैक्शन से एग्जिट करने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि इस स्क्रीन में भी रिपोर्ट्स को देखने के लिए इस गो टू बटन का इस्तेमाल किया जा सकता है जिसका शॉर्टकट है Alt प्लस जी। यानी यहाँ पे अगर हम Alt प्लस जी प्रेस कर देते हैं तो ये डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा और इसमें ऑलमोस्ट हमें सभी रिपोर्ट्स दिखाई देंगी। अब सपोज करो हम बैलेंस शीट ओपन करना चाहते हैं तो जस्ट उस पर हम क्लिक करेंगे, बैलेंस शीट ओपन हो जाएगी।
एंड देन इसमें भी सपोज करो हमें करंट एसेट्स देखनी है तो जस्ट हम यहाँ क्लिक करेंगे और फिर इसमें भी आगे अगर हम सन्ड्री डेबिटर में जाना चाहते हैं तो उस पर क्लिक करेंगे। इवन अगर हम इस अकाउंट को भी चेक करना चाहते हैं जिसमें अभी हम ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड करेंगे तो उसको भी हम ओपन करके देख सकते हैं। और फिर अगर हम यहाँ से एग्जिट करते हैं तो अगेन हम उसी ट्रांजेक्शन पे बैक आ जाएंगे जो कि हमारी रनिंग में थी। यानी Alt प्लस जी इस स्क्रीन के लिए काफ़ी यूजफुल शॉर्टकट की है। और अब अगर voucher Entry के लिए हम अपनी नेक्स्ट शॉर्टकट की की बात करें तो वो रिलेटेड है नरेशन से। देखिए यहाँ पे हमें नरेशन बार बार टाइप करने की ज़रूरत नहीं होती, बल्कि हम प्रीवियस नरेशंस को रिकॉल कर सकते हैं, जिसके लिए हमारे पास दो शॉर्टकट कीज़ हैं, कंट्रोल प्लस आर और साथ में Alt प्लस आर। अगर यहाँ नरेशन में आके कंट्रोल प्लस आर को प्रेस किया जाए तो इसी वॉचर टाइप यानी सेल्स की प्रीवियस नरेशन कॉपी हो जाएगी। यानी यहाँ पे नरेशन हमें अगेन टाइप करने की ज़रूरत नहीं है। चलिए हम एक ट्रांजैक्शन और रिकॉर्ड करते हैं और नरेशन के लिए Alt प्लस आर के यूज़ को भी समझते हैं। देखिए अगर हम यहाँ पे Alt प्लस आर प्रेस करते हैं तो उससे भी नरेशन रिकॉल होती है, लेकिन ये उस ट्रांजैक्शन से रिकॉल होगी जो इससे इमीडिएट पहले हमने रिकॉर्ड की होगी, यानी ये किसी दूसरे वॉचर टाइप की भी हो सकती है। और अगर हम यहाँ कंट्रोल प्लस आर प्रेस करते हैं तो सेम वॉचर टाइप की ही रिकॉल होगी। इसके अलावा चलिए एक ट्रांजैक्शन हम रिसीप्ट्स वॉचर टाइप में भी रिकॉर्ड करके देखते हैं। देखिए अब अगर नरेशन में हम कंट्रोल प्लस आर प्रेस करते हैं, इसमें वही नरेशन रिकॉल हुई है जो कि हमने अभी सेल्स वॉचर में यूज़ की थी। लेकिन अगर हम यहाँ कंट्रोल प्लस आर प्रेस करते हैं तो रिसीप्ट्स वॉचर की ही प्रीवियस नरेशन रिकॉल होगी। इन सब के साथ साथ टैली अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में भी हम कंटेंट को कॉपी और पेस्ट कर सकते हैं, जिसके लिए शॉर्टकट की कंट्रोल सी और कंट्रोल वी होती है। और इसका इस्तेमाल पूरे सॉफ्टवेयर में कहीं पे भी किया जा सकता है जहां हम कंटेंट को टाइप कर सकते हों। जैसे कि सपोज करो यहाँ नरेशन में भी हम Account Head को कॉपी करना चाहते हैं, यानी अब इसके लिए हम उस कंटेंट पे जाके कंट्रोल प्लस सी प्रेस करेंगे जिसको हमने कॉपी करना है, एंड देन जहाँ पे पेस्ट करना है वहाँ पे आके कंट्रोल प्लस वी का यूज़ करेंगे। देखिए ये तो जस्ट एक एग्जाम्पल है, इसका यूज़ पूरे सॉफ्टवेयर में कहीं पे भी किया जा सकता है। और अब हम बात करते हैं उन शॉर्टकट कीज़ की जिनका इस्तेमाल हम ट्रांजैक्शंस को डिस्प्ले, अल्टर और डिलीट करने के लिए कर सकते हैं। लेकिन इन सब के लिए सबसे पहले तो ट्रांजैक्शन हमें अपनी स्क्रीन पे रिकॉल करनी होती है। और अब यहीं पे प्रीवियस ट्रांजैक्शंस को डिस्प्ले करने के लिए हमारे पास बहुत बेहतरीन शॉर्टकट कीज़ अवेलेबल है, page up and page down. यानी अब अगर इस स्क्रीन में पेज डाउन प्रेस किया जाए तो वो ट्रांजैक्शन डिस्प्ले हो जाएगी जिसको अभी हमने रिकॉर्ड किया था, जैसे कि हम यहाँ पे डिटेल देख सकते हैं। और इसी तरह जितने बार हम पेज डाउन प्रेस करते रहेंगे प्रीवियस ट्रांजैक्शंस वन बाय वन करके रिपीट होती रहेंगी, लेकिन इसी पर्टिकुलर डेट से रिलेटेड, जैसे यहाँ टेंथ सितंबर है। और अगर हम किसी दूसरी डेट की भी ट्रांजैक्शन देखना चाहें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस यहाँ हमें डेट चेंज करनी है। पेज डाउन के साथ साथ हम यहाँ पेज अप का इस्तेमाल भी कर सकते हैं नेक्स्ट ट्रांजैक्शंस देखने के लिए।
यानी page down for previous transactions and page up for next transactions. देखिए यहाँ पे प्रीवियस ट्रांजैक्शंस को डिस्प्ले करके हम उन्हें रीचेक भी कर सकते हैं और अगर किसी ट्रांजैक्शन में कोई मिस्टेक है उसे रेक्टिफाई करके अगेन यहाँ पे एक्सेप्ट कर सकते हैं। रेक्टिफिकेशन के अलावा किसी भी ट्रांजैक्शन को हम यहीं से डिलीट भी कर सकते हैं, कैंसिल भी कर सकते हैं। जैसे कि सपोज करो इस ट्रांजैक्शन को हम डिलीट करना चाहते हैं तो फिर उसके लिए भी डिलीट की हम वही शॉर्टकट की यूज़ करेंगे Alt प्लस डी, यानी D for delete. And then जैसे ही हम इसे येस करते हैं ट्रांजैक्शन डिलीट हो जाएगी। और अब हम बात करते हैं उन शॉर्टकट कीज़ की जिनका इस्तेमाल किया जाता है डिफरेंट डिफरेंट टाइप की रिपोर्ट्स को देखने के लिए। जैसे कि हम अपने लेजर के एक अकाउंट सेल्स को डिस्प्ले कर लेते हैं फर्स्ट अप्रैल से लेकर थर्टीएथ सितंबर तक। और जैसे कि हम यहाँ पे देख सकते हैं इसमें कई सारी ट्रांजैक्शंस ऑलरेडी रिकॉर्डेड हैं। और अगर हम यहाँ किसी भी ट्रांजैक्शन पे एंटर प्रेस कर देते हैं तो हम उस ट्रांजैक्शन की जर्नल एंट्री तक पहुँच जाते हैं। लेकिन अगर हम इसी स्क्रीन में रहते हुए उस ट्रांजैक्शन की फर्दर डिटेल देखना चाहें तो फिर हम एक शॉर्टकट की यूज़ करेंगे शिफ्ट प्लस एंटर। जिस भी ट्रांजैक्शन पे हम शिफ्ट प्लस एंटर प्रेस करते जाएंगे उसकी डिटेल ओपन होती जाएगी और इसी शॉर्टकट की को दोबारा प्रेस करके उसे हम क्लोज भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप यहाँ पे सभी ट्रांजैक्शन की इंफॉर्मेशन को एक साथ एक्सपेंड करना चाहते हो तो फिर हम एक शॉर्टकट की यूज़ करेंगे अल्ट प्लस एफ वन और सभी ट्रांजैक्शंस की डिटेल यहाँ पे एक्सपेंड हो जाएगी। अगर हम इस डिटेल को कोलैप्स करना चाहें तो अगेन हमें Alt plus F one press करना है, यानी शिफ्ट प्लस एंटर से single transaction, Alt plus F one से सभी ट्रांजैक्शन की डिटेल को एक्सपेंड या कोलैप्स किया जा सकता है। इसके अलावा ये जितनी भी टैब यहाँ बॉटम बार में दी गई हैं इन सब की शॉर्टकट कीज़ को भी इसी स्क्रीन पे अप्लाई किया जा सकता है। जैसे कि सपोज करो ये अल्ट प्लस आई है, इसका यूज़ हम वाउचर इंसर्ट करने के लिए करते हैं। जैसे सपोज करो हमारी फर्स्ट अगस्त की कोई ट्रांजैक्शन मिसिंग है तो उस डेट पे जाके हमें अल्ट प्लस आई प्रेस करना है एंड then जो भी ट्रांजैक्शन हम यहाँ पे एंटर करेंगे वो उसी पर्टिकुलर डेट में ऐड हो जाएगी एंड अगेन हम इसी स्क्रीन पे वापस आ जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पे एक शॉर्टकट की और है अल्ट प्लस ए, जिसका यूज़ भी इस रिपोर्ट में फर्दर ट्रांजैक्शंस को ऐड करने के लिए किया जाता है। वैसे यहाँ पे अल्ट आई और अल्ट ए में कोई ज़्यादा फर्क नहीं है क्योंकि दोनों से ही वाउचर ऐड होते हैं। बस अल्ट ए का यूज़ करने से voucher entry में रिपोर्ट की लास्ट डेट ऑटोमेटिकली ऐड हो जाती है और अल्ट आई से वो डेट ऑटोमेटिकली सिलेक्ट होती है जिसको हमने रिपोर्ट में सिलेक्ट किया हुआ है। अदरवाइज यहाँ पे आके हम मैनुअल भी उस डेट को चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा इस रिपोर्ट में किसी भी ट्रांजैक्शन को सिलेक्ट करके वहाँ पे हम अल्ट प्लस टू प्रेस करके उसे डुप्लीकेट कर सकते हैं। एंड then इसमें अगर हमें कोई हल्की फुल्की चेंज करनी है वो करने के बाद अगेन हम कंट्रोल ए प्रेस करके as a next transaction save कर सकते हैं। और अगर इनमें से किसी ट्रांजैक्शन को हम डिलीट करना चाहें तो यहाँ पे भी Alt प्लस डी का यूज़ करके उस ट्रांजेक्शन को डिलीट किया जा सकता है। इवन अगर आप इस स्क्रीन पे भी ट्रांजेक्शन को सिलेक्ट करके Alt प्लस डी प्रेस करते हो तो ये शॉर्टकट की अप्लाई हो जाएगी। इसके अलावा किसी ट्रांजेक्शन को कैंसिल करने के लिए Alt प्लस एक्स यूज़ किया जा सकता है और इस रिपोर्ट में से अगर हम किसी भी ट्रांजेक्शन को टेम्परेरी रिमूव करना चाहें तो हमें control plus R shortcut key use करनी है। एंड then अगर किसी ट्रांजेक्शन को दोबारा रिस्टोर करना चाहें तो कंट्रोल प्लस यू का इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए कंट्रोल आर यूज़ करने से ट्रांजेक्शन टेम्परेरी रिमूव होती है, जब हम एस्केप मारते हैं तो ऑटोमेटिकली वो रिस्टोर हो जाती है। यानी रिमूव लाइन का मतलब डिलीट नहीं होता। ये ज़्यादातर कमांड्स यानी शॉर्टकट कीज ना सिर्फ सिंगल ट्रांजेक्शन पे अप्लाई की जा सकती हैं, बल्कि इनका यूज़ हम बल्क ट्रांजेक्शन पे एक साथ कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए पहले तो हमें ट्रांजेक्शन को सिलेक्ट करना होता है। अगर इस स्क्रीन में हम किसी भी ट्रांजेक्शन पे स्पेस प्रेस कर देते हैं तो वो सिलेक्ट हो जाती है और फिर उसके बाद इन सिलेक्टेड ट्रांजेक्शन पे एक साथ हम कोई भी कमांड रन कर सकते हैं। जैसे अगर हम इन्हें डिलीट करना चाहें तो सिलेक्ट करने के बाद हमें just Alt plus D press करना है। उसके बाद अगर हम येस करते हैं तो ये सारी ट्रांजेक्शन एक साथ डिलीट हो जाएंगी। इसके अलावा दूसरी शॉर्टकट कीज जैसे कि रिमूव लाइन को भी हम यहाँ पे बल्क में अप्लाई कर सकते हैं। देखिए स्पेस बार यूज़ करके तो एक टाइम में हम सिर्फ एक ही ट्रांजेक्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन अगर हमें एक साथ मल्टीपल ट्रांजेक्शन्स को सिलेक्ट करना हो तो फिर उसके लिए कौन सी शॉर्टकट कीज होंगी, चलिए उन्हें भी डिस्कस करते हैं। अगर हम किसी भी ट्रांजेक्शन पे आके control shift plus home press करते हैं तो जितनी उससे ऊपर की ट्रांजेक्शन है वो सारी एक साथ सिलेक्ट हो जाएंगी, और अगर हम control shift plus end press करते हैं तो नीचे की सारी ट्रांजेक्शन सेलेक्ट हो जाएंगी। और इसके अलावा कंट्रोल प्लस स्पेस यूज़ करके इस रिपोर्ट की सभी ट्रांजेक्शन को एक साथ सेलेक्ट किया जा सकता है। And again control plus space से ही इन ट्रांजेक्शन को हम डिसलेक्ट भी कर सकते हैं। कंट्रोल शिफ्ट प्लस आई का यूज़ होता है इन्वर्ट सिलेक्शन के लिए। और अगर आप एक particular range of transaction select करना चाहते हो तो स्पेस के साथ हम डाउन एरो या अप एरो का इस्तेमाल कर सकते हैं। एंड then in selected transaction पे हम कोई भी एक्शन ले सकते हैं, जैसे अगर डिलीट करना चाहें तो बड़े आराम से ये डिलीट हो जाएंगे। देखिए वैसे तो इस रिपोर्ट में एरो की यूज़ करके हम कहीं पे भी मूव कर सकते हैं, लेकिन अगर हम वन क्लिक से इस रिपोर्ट के बिगिनिंग में जाना चाहें तो फिर शॉर्टकट की यूज़ करेंगे कंट्रोल प्लस होम। और बिल्कुल इसी तरह कंट्रोल प्लस एंड यूज़ करके इस रिपोर्ट की हम लास्ट ट्रांजेक्शन पे मूव कर जाएंगे सिंगल क्लिक से। और इन रिपोर्ट्स को देखते हुए अगर हमें कैलकुलेटर की ज़रूरत पड़ती है तो हम यहाँ कंट्रोल प्लस एन प्रेस करके कैलकुलेटर पैनल को ओपन कर सकते हैं। और इसके अलावा किसी भी रिपोर्ट को एक्सपोर्ट करने के लिए हम Alt प्लस ई का इस्तेमाल कर सकते हैं, और अगर किसी रिपोर्ट को प्रिंट करना चाहें तो फिर Alt प्लस पी का इस्तेमाल किया जा सकता है। देखिए ये सारी की सारी शॉर्टकट कीज़ ना सिर्फ पर्टिकुलर अकाउंट पे बल्कि दूसरी भी जितनी रिपोर्ट्स हैं, चाहे वो डे बुक हो, इन्वेंट्री हो, कोई भी रिपोर्ट हो, इन पे भी अप्लाई की जा सकती है। जैसे शिफ्ट प्लस एंटर का यूज़ है, Alt प्लस एफ वन का यूज़ है, और भी नीचे बॉटम में दी गई सारी शॉर्टकट कीज़ इस्तेमाल की जा सकती हैं।
इन सब के अलावा एक और इंटरेस्टिंग काम भी यहाँ पे किया जा सकता है। जब हम किसी ट्रांजेक्शन पे एंटर प्रेस करते हैं तो उसकी जर्नल एंट्री ओपन हो जाती है। एंड then यहाँ पे हम पेज अप और पेज डाउन का इस्तेमाल करके इन ट्रांजेक्शन्स को किसी भी डेट तक रोटेट कर सकते हैं। और फिर यहीं पे किसी भी पर्टिकुलर ट्रांजेक्शन को अल्टर भी किया जा सकता है, डिलीट भी किया जा सकता है, यानी सारे के सारे एक्शंस यहाँ पे अप्लाई हो सकते हैं। और अब हम बात करेंगे टैली की सबसे इंपॉर्टेंट शॉर्टकट की F12 यानी कॉन्फ़िगर को। देखिए, ये टैब टैली की हर स्क्रीन पे हमें मिलेगी और उसके अकॉर्डिंगली ही इसकी फंक्शनैलिटी भी चेंज होती है, जैसे अभी हम डे बुक में हैं। अब इस रिपोर्ट को अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंगली हम कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। और इसी तरह चाहे कोई दूसरी रिपोर्ट भी हो, जैसे कि सेल्स का लेजर अकाउंट है, यहीं से ही इसकी नरेशन को भी ऑन ऑफ किया जा सकता है। साथ में इसके फॉर्मेट को भी अगर हम डिटेल्ड करके देखना चाहें तो अकॉर्डिंगली ये सेटिंग हो जाती है। इवन चाहे कोई भी रिपोर्ट हो, जैसे कि ये बैलेंस शीट है, इसके फॉर्मेट को भी F12 प्रेस करके हम अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंगली एडजस्ट कर सकते हैं। रिपोर्ट्स के अलावा जब हम voucher Entry की स्क्रीन पे आके F12 का इस्तेमाल करते हैं तो उससे रिलेटेड ये सारे के सारे ऑप्शंस आते हैं। और इसी तरह अगर हम मास्टर्स की स्क्रीन में आके F12 प्रेस करते हैं तो उसको कॉन्फ़िगर करने से रिलेटेड ये सारे ऑप्शंस आएंगे। और फिर इन सभी ऑप्शंस को हम अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंगली जैसे चाहे सेट कर सकते हैं। कॉन्फ़िगर के अलावा एक और इम्पोर्टेंट शॉर्टकट की होती है F11 यानी फीचर्स की। इसे यूज़ करके किसी भी पर्टिकुलर Company के लिए फीचर्स हम उसकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंगली यहाँ पे यस नो कर सकते हैं। देखिए, जब हम कॉन्फ़िगर यानी F12 का यूज़ करते हैं वो तो हर स्क्रीन के अकॉर्डिंगली चेंज होता है, लेकिन F11 ये Company के फीचर से रिलेटेड है, ये सभी स्क्रीन पे एक जैसा ही रहेगा। ये है Tally Prime की वो पावरफुल shortcut keys जिनको अभी हमने डिस्कस किया। ये सारी डिटेल आप डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप Tally Prime अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर का प्रॉपर कोर्स करना चाहते हो तो उसके वीडियो की डिटेल भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इस सेशन में इतना ही। Thank you very much.